नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MKGYAN। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बहुत ही अच्छी खुशखबरी बताने वाला हूं, जो ESIC के अंतर्गत जो वैकेंसी निकली है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट निकली है जो UDC स्टेनोग्राफर और MTS की पोस्ट निकली है दोस्तों। और आपके हर स्टेट में ये जो पोस्ट निकली है दोस्तों, आपको ऐसा भी नहीं है कि आपको जैसे दिल्ली में निकली है तो आपके कहीं और से हो तो आप अप्लाई कर रहे हो, आपके ही हर स्टेट में जो है आपकी जो है रिक्वेस्टमेंट निकली हुई है दोस्तों। बहुत ही भारी पदों में निकली है दोस्तों, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है MTS, UDC और स्टेनोग्राफर की। तो दोस्तों 10वीं 12वीं और जो ग्रेजुएशन पास है उन सभी के लिए आ चुकी है दोस्तों। जो अपनी सरकारी नौकरी की तैयारियां कर रहे हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छी वैकेंसी आई है। 28 तारीख आज ही जो है नोटिफिकेशन इसका आउट हुआ है दोस्तों। हर स्टेट के लिए आपको मिलेगा, हर रीजन के लिए आपको मिलेगा। आप आपके कोई भी स्टेट में हो तो आप जो है अपना उस स्टेट का जो है रिक्वेस्टमेंट मतलब एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है चेक कर सकते हो दोस्तों। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाते डायरेक्ट आप देख सकते हो कि आपके जो स्टेट में कितनी वैकेंसी निकले दोस्तों। लास्ट डेट जो इसकी बताऊंगा दोस्तों, पंद्रह फरव पंद्रह फरवरी 2022 तक आप जो है इसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। और देख सकते हो हर स्टेट के लिए है, आप बहुत ही अच्छा जो है निकला हुआ है दोस्तों। जैसे मध्य प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, चंडीगढ़ हो गया, दिल्ली हो गया, ये सभी स्टेट के लिए, गोवा हो गया, गुजरात, राजस्थान हो गया, आप देख सकते हो दोस्तों। हर स्टेट में आप जो है इसकी वैकेंसी मिल जाएगी इसकी। तो आप जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हो अपने स्टेट का। मैं यहाँ पर आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा दोस्तों कि आपको क्या क्या इसमें क्राइटेरिया चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन कितनी होगी, एज क्या रहेगा और सैलरी पैकेज क्या रहेगा। हिमाचल प्रदेश आप देख सकते हो दोस्तों, हरियाणा, हर जगह जो है आपकी जो है इसमें पोस्ट निकली हुई है दोस्तों। और आज ही इसका नोटिफिकेशन आउट हुआ है और आज आप वीडियो के माध्यम से आपको बताऊँगा मैं कि आप जो है आपके स्टेट में कैसे आप जो है ज्वाइनिंग कर सकते हो। तो मैंने यहाँ जो सेकंड लिस्ट क्लिक करता हूँ उसमें भी आपको जो है हर तरीके से मिल जाएगी। तो अब जॉब तो दोस्तों सेकंड पेज में मैंने इसे क्लिक करा तो आप देख सकते हो यहाँ पर भी आपको सेकंड पेज में भी आपके हर स्टेट में मिल जाएगी। जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, रांची हो गया, झारखंड हो गया, कर्नाटका हो गया, केरल हो गया, आप देख सकते हो मध्य प्रदेश हो गया, हर स्टेट के लिए आपको जो है महाराष्ट्र हो गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया, आप देख सकते हो उड़ीसा रीजन में भी सब चीज़ की आपके स्टेट में आपको यहाँ मिलेगी दोस्तों। आप जो है बहुत ही अच्छा जो है पंजाब में हो गया, ऐसी थर्ड पेज में अब क्लिक करूँगा उसमें भी सारे जो है वैकेंसी निकली हुई है दोस्तों। तो क्योंकि दोस्तों मैं सभी स्टेट की जितनी पोस्ट है वो मैं इस वीडियो में नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी दोस्तों। तो आप जो है अपने स्टेट के खुद ही क्लिक करके वीडियो डिस्क्रिप्शन में और जो है आप जो है चेक कर सकते हो। मान लीजिए जैसे मैं दिल्ली का करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हो हर स्टेट में आपको यहाँ मिल जाएगा दोस्तों। तो इस तरीके से यहाँ पोस्ट लिख ली हो दोस्तों। अब मैं फटाफट से आपको एक स्टेट का क्लिक करके दिखाता हूँ कि मान लीजिए जैसे मैं दिल्ली का करता हूँ तो दिल्ली के लिए तो आप जो है कितनी पोस्ट लिख ली है, ऐसे ही आप अपने स्टेट का चेक कर सकते हो दोस्तों। अब जैसे ही मैं फर्स्ट पेज में क्लिक करके दिल्ली का आपको दिखाता हूँ कि कितनी पोस्ट लिख ली, आप ऐसे ही अपने स्टेट का चेक कर सकते हो दोस्तों।
तो मान लीजिए मैं यहाँ पर दिल्ली में जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है इसका जो है लिंक में क्लिक करता हूँ कि दिल्ली में कितनी पोस्ट निकली है। ऐसी आप अपने स्टेट में चेक कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों जैसे मैंने इस पर क्लिक कर दिया तो जो है आप देख सकते हो दिल्ली की जितने भी पोस्ट है इसमें निकल गई दोस्तों। UDC upper division clerk, stenographer के लिए, मल्टी टास्क स्टाफ जो है मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए दोस्तों, MTS के लिए। तो यहाँ डिटेल ऑफ वैकेंसी लिख ली है दोस्तों। ये आप देख सकते हो UDC जो है 235 वैकेंसी लिख ली है दोस्तों, और जो स्टेनोग्राफर के लिए 18 वैकेंसी टोटल लिख ली है, और MTS के लिए दोस्तों 292 वैकेंसी। जी हाँ दोस्तों, इतनी भारी पदों में जो है इसमें वैकेंसी लिख ली है दोस्तों। मौका भी है, हर स्टेट के लिए आपको मिल जाएगी यहाँ पर। आपको ऐसा भी नहीं है कि आप दिल्ली में आप फॉर्म आप फिलअप करोगे, मतलब दिल्ली के लिए आपको भर रहे हैं, आप कित आपके नियर जितना भी आपका स्टेट है वहाँ उसके लिए भी बहुत सी पोस्ट लिख ली है दोस्तों। तो ऐसे जो है आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी वैकेंसी लिख ली है। टोटल वैकेंसी यहाँ साढ़े पाँच सौ दिल्ली की ही मान लो दोस्तों, पाँच सौ साढ़े पाँच सौ दिल्ली की वैकेंसी है यहाँ पर दोस्तों। तो यहाँ देख सकते हो UDC स्टेनोग्राफर MTS के लिए। अब पे स्केल क्या रहेगा, पे लेवल फोर के लिए पच्चीस हज़ार से पाँच सौ से एट्टी वन थाउजेंड जो रहेगा UDC एंड स्टेनोग्राफर के लिए। MTS के लिए जो रहेगा पे लेवल वन के अट्ठारह हज़ार से फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रहेगा सेवन्थ पे कमीशन के लिए दोस्तों। आप सीपीसी आप देख सकते हो दोस्तों। और जो essential qualification and other qualification जो है आप देख सकते हो UDC के लिए आपको जो है किसी भी स्टेट जो है आपके स्ट्रीम से ग्रेजुएशन पास होना चाहिए और आपको जो है नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर की और ऑफिस वर्क की दोस्तों। उसके बाद स्टेनोग्राफी ट्वेल्थ पास होना चाहिए, आप किसी भी आप रिकॉर्डिंग बोर्ड से होना चाहिए। Skill test norm dictation ten minute का अस्सी पर मिनट रहेगा, ट्रांजेक्शन पचास मिनट इंग्लिश में, सिक्सटी फाइव मिनट हिंदी में, ओनली ऑन कंप्यूटर। MTS के लिए सिंपल आप दसवीं पास हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप दसवीं पास हो तो आप MTS के लिए अप्लाई कर सकते हो। ऐसा आप जो है यहाँ पर आप देख सकते हो पोस्ट और एम एज लिमिट रहेगी इसकी UDC और स्टेनोग्राफर की अट्ठाईस से सत्ताईस साल जो काउंट रहेगा दोस्तों पंद्रह फरवरी 2022 से आप सत्ताईस साल से ज़्यादा की नहीं होना चाहिए। और MTS के लिए आपको अट्ठारह से पच्चीस रहेगी दोस्तों एज जो आपकी वही पंद्रह फरवरी 2022 के बाद से आप जो है पच्चीस साल के ज़्यादा नहीं होना चाहिए दोस्तों। तो ये एज काउंट भी आपको जो लास्ट डेट रहेगी जो एप्लीकेशन है ऑनलाइन का पंद्रह फरवरी 2022 का। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों। और एज रिलैक्सेशन भी आपको मिलेगा, जैसे कि आपको एस सी एस टी हो तो पाँच साल की आपको छूट मिलेगी एज में, ओ बी सी हो तो तीन साल की मिलेगी, और पी डब्ल्यू के साथ जैसे आप जनरल में हो पी डब्ल्यू तो दस साल की, ओ बी सी हो तो तेरह साल की, एस सी एस टी तो पंद्रह साल की, और एक्स सर्विस मैन हो तो जनरल के लिए तीन साल, ओ बी सी के लिए छः साल, एस सी एस टी आठ साल। ऐसी आप ESIC जो एम्प्लॉयर होता है गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए, उसके हिसाब से आप जनरल के लिए चालीस, ओ बी सी के लिए फोर्टी थ्री और एस सी एस टी के लिए फोर्टी फाइव ईयर जो है आपकी होनी चाहिए। मगर आप नॉर्मली जनरल हो तो आप अट्ठारह से सत्ताईस साल जो है आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। और एस सी एस टी वालों को एज रिडक्शन मिलेगा। और आप देख सकते हो दोस्तों MTS के लिए अगर सिर्फ आपको जर्नल में MTS का पोस्ट भर रहे हो तो दोस्तों आप 18 से 25 साल होना चाहिए दोस्तों। तो ये दोस्तों ये कुछ आपको कैटेगरी वाला आपको सारा जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर में आपको मिल जाएगा। नेशनलिटी और सिटीजन आप देख सकते हो दोस्तों, ये जब सब एलिजिबल रहेंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं अप्लाई की, how to apply. तो जो है आपका ऑनलाइन अप्लाई रहेगा दोस्तों, आपको ऑनलाइन ही फॉर्म अप्लाई करना है 15 फरवरी 2022 के पहले। और दोस्तों आप देख सकते हो तो आपको before online candidate should be scan दिया, आप ये सब देख सकते हो दोस्तों। जो है आप जो है पॉइंट नोट कर सकते हो, फोटोग्राफ सिग्नेचर रहेगा इसमें, लेफ्ट थंब इंप्रेशन रहेगा और, और हैंड रिटर्न डेकोरेशन रहेगा जो आपको लिखना है, क्या लिखना है आप देख सकते हो। ये जो आप देख सकते हो कि नेम ऑफ कैंडिडेट है, ये सब आपको जो है आपको जो अपने हैंड राइटिंग से ही लिखना है दोस्तों। सिग्नेचर कैपिटल लेटर में not accept, मतलब कैपिटल लेटर में आपको सिग्नेचर नहीं करना है। ये सब जो है इंडिकेशन आपको बता रखें कि कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है दोस्तों। अप्लाई भी करके दिखाऊंगा आगे वाली वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, कि बहुत ही अच्छी भारी पदों में जो है वैकेंसी निकली है, कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है ये सब इसमें आपको बता रखा है दोस्तों। और आपका कैसा पासपोर्ट साइज जब फ़ोटो लेते हो और सिग्नेचर लेते हो, थम्स का अपलोड करोगे तो कितना कितना आपको केबी में रखना है वो भी इसमें सारा कुछ बता रखा है दोस्तों। अब बात करते हैं एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन करना है पहले, पेमेंट ऑफ फीस, पेमेंट भी आपकी जो है ऑनलाइन रहेगी, डॉक्यूमेंट स्कैन एंड अपलोडिंग, ये तीन चीज़ें जो है आपको करनी है। पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फिर पेमेंट ऑफ फीस करनी है, फिर डॉक्यूमेंट स्कैनिंग एंड अपलोडिंग। और पेमेंट कितनी रहने वाली है ये भी बताऊंगा दोस्तों इस वीडियो में। तो दोस्तों आप देख सकते हो पेमेंट ऑफ फीस जो रहेगी, तो दोस्तों इसकी जो पेमेंट ऑफ फीस रहेगी जो एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी डिपार्टमेंट की हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं और एंड एक्स सर्विसमैन हैं, उनकी ढाई सौ रुपये फीस रहेगी। जी हाँ दोस्तों, S C S T P W D और एक्स सर्विसमैन और जो फीमेल कैंडिडेट जितने भी उनकी जो है ढाई सौ रुपये रहेगी। एंड अदर कैटेगरी के हैं जो वो पाँच सौ रुपये, जैसे जनरल हो गया तो उनको पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा दोस्तों। और डॉक्यूमेंट स्कैनिंग अपलोडिंग का सब कुछ दे रखा है और वीडियो में भी आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको रिसाइज साइज़ करना है। तो मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में आपको अपलोड करके दिखाऊंगा कैसे आपको करना है। फिर भी आपको जो है यहाँ पर पूरा डिटेल में दिख जाएगा कि आपको सिग्नेचर इमेज कितने साइज़ में रखना है और जेपीजी और जेपीईजी में रखना है। तो ये सब जो है आप देख सकते हो पचास के के बी और सौ के बी के अंदर अंदर आपको जो है हैंड राइटिंग डेकोरेशन ये सब आपको जो है ये पूरा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है इसे अप्लाई कर सकते हो और वीडियो में आपको बताऊंगा कि अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल दोस्तों।